छत्तीसगढ़ विधानसभा सचिवालय द्वारा सहायक ग्रेड थ्री भर्ती ऑनलाइन लिया जा चुका है। आज की इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ जनरल नॉलेज से जुड़े बहुत ही इंपॉर्टेंट 25 प्रश्नों को जानेंगे, जो कि छत्तीसगढ़ विधानसभा सचिवालय भर्ती सहायक ग्रेड थ्री भर्ती में पूछा गया है। और पूछे गए प्रश्न कितना इंपॉर्टेंट होते हैं, अगर आप एग्जाम की तैयारी करते हैं तो पहले से जानते ही होंगे, क्योंकि व्यापम द्वारा हो, चाहे सी जी पी एस सी द्वारा हो, या एसआई भर्ती या पुलिस भर्ती हो, क्वेश्चन रिपीटेड होते हैं या आसपास के टॉपिक से ही प्रश्न बनते हैं। छत्तीसगढ़ जनरल नॉलेज का टॉपिक सीमित है, लेकिन कई सारे यूनिक प्रश्न बनते हैं बनते हैं जो रिपीट होते हैं। तो आज के इस वीडियो में आप स्क्रीन पर देख पाएंगे तो ये 12 दिसंबर 2021 का क्वेश्चन पेपर है और सहायक ग्रेड थ्री का भर्ती का है। चलते हैं क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं जनरल नॉलेज ऑफ छत्तीसगढ़ से हम स्टार्ट करेंगे। तो 25 प्रश्न 25 क्वेश्चन है छत्तीसगढ़ जनरल नॉलेज से जुड़े प्रश्न। इसमें हिंदी में भी दिया हुआ है और इंग्लिश में भी दिया हुआ है और सही आंसर भी इसमें टिक लगा दिया गया है विभाग द्वारा ही। तो सबसे पहला प्रश्न आपको स्क्रीन पर आ रहा होगा, महाराज बंद तालाब खाली स्थान में स्थित है। आपने तेली बांधा तालाब सुना होगा, तेली बांधा जो कि रायपुर में है, और महाराज बंद तालाब भी रायपुर में है। आपको ए आंसर करेक्ट लगाना है। इसके बाद दूसरा प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर शो हो जाता है। अगर आप इंग्लिश मीडियम से हैं तो आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम पीडीएफ अवेलेबल कराएंगे। इसके बाद दूसरा प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर शो हो चुका है। हम स्क्रीन में पूरा इसे जूम करते हैं ताकि आपको प्रश्न अच्छे से दिख सके। यह प्रश्न है, खाली स्थान नदी का उद्गम सरगुजा जिले के मेन पाट पठार के उत्तरी भाग से हुआ है। तो आप पहले ही जानते होंगे सरगुजा जिले के मेन पार्ट में किस नदी का उद्गम है, मांड नदी का। जी हाँ, इसमें चार आप नदियों का नाम दिया हुआ है। आप चारों में देखेंगे तो बोराई कहाँ दुर्ग में बहती है, सॉरी ये बोराई नदी है तो ये कोरबा में बहती है, कोरबा के पठार से। दूध नदी जो कि कांकेर से उद्गम होती है, मांड नदी जो कि सरगुजा के मेन पार्ट पठार से उत्पन्न होती है, और हसडन लिखा हुआ है, ये हसदेव नदी है। चूँकि यहाँ मिस्टेक हो चुका है, अगर हम इंग्लिश में देखेंगे तो इसमें हसदेव नदी लिखा हुआ है, तो यही सही है। और ये कहाँ होता है, कोरिया के कैमूर पर्वत से इसका उद्गम होता है। तो आपको क्लियर हो गया होगा कि कौन सी नदी कहाँ पर से उद्गम होती है।
इसके बाद आपके पास तीसरा प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर शो हो चुका है और ये प्रश्न है, बस्तर क्षेत्र में कोई विद्रोह के विरुद्ध हुआ था। तो कोई विद्रोह जो हुआ था वो अंग्रेजों के बस्तर क्षेत्र के बाहर के लोगों को साल के पेड़ काटने के अनुबंध की पेशकश करने के निर्णय के लिए ये आंदोलन हुआ था। आपको स्क्रीन पर पूरा क्वेश्चन और आंसर दिख रहा होगा। हमने इसको थोड़ा जूम इन किया ताकि आपको क्वेश्चन अच्छे से दिख सके। इसके बाद अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर शो हो चुका है और ये हल्बा विद्रोह से जुड़ा हुआ है। हल्बा विद्रोह में अंग्रेजों और मराठों के विरुद्ध पहला प्रलेखित विद्रोह कौन विद्रोह था? तो ये बस्तर क्षेत्र था, हल्बा विद्रोह बस्तर में। जी हाँ, बस्तर में अंग्रेजों और मराठों के विरुद्ध पहला प्रलेखित विद्रोह था। बस्तर इसका करेक्ट आंसर है। हल्बा विद्रोह बस्तर में हुआ था, ऐसा पूछा हुआ इसमें सीक्वेंस जमाकर। इसके बाद अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और ये है, छत्तीसगढ़ की राजस्व प्रणाली में खाली स्थान का पद ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा उसी समय समाप्त कर दिया कर दिया गया था। यहाँ और आगे लिखा हुआ है, जब उन्होंने शुरू में छत्तीसगढ़ को नियंत्रित नियंत्रण में लिया था। तो कौन से राजस्व प्रणाली में पद था जिसे ईस्ट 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 इंडिया कंपनी द्वारा उसी समय समाप्त कर दिया था जब उन्होंने शुरू में छत्तीसगढ़ को नियंत्रित करने के लिए बनाया गया था? तो पटेल के पद को समाप्त कर दिया गया था। ध्यान रखेंगे कौन से पद को, पटेल के पद को समाप्त कर दिया गया था। अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और ये नृत्य से जुड़ा हुआ प्रश्न है और ये प्रश्न है, छत्तीसगढ़ की निम्नलिखित में से कौन सी कौन सी जनजाति तेर तारी लोक नृत्य करती है? तो इसका करेक्ट आंसर है कमार जाति तेर तारी नृत्य करती है। सी ऑप्शन सही है। इसके बाद अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर आ चुका है जो कि जनगणना से जुड़ा हुआ प्रश्न है। 2011 की जनगणना के अनुसार पूरे भारत की तुलना में छत्तीसगढ़ में अनुसूचित जनजातियों का प्रतिशत कितना है? ये रिपीटेड प्रश्न है और दो से तीन बार ये रिपीट हो भी चुके हैं और इसका सही आंसर है सेवन पॉइंट फाइव परसेंट है।
इसके बाद अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर हिंदी और यहाँ पर हिंदी में आ चुका है और ये प्रश्न है, छत्तीसगढ़ के उस लोक नृत्य का नाम बताइए जिसमें नर्तक सन्निकट नर्तक की कमर पर हाथ रखकर एक वृत्त बनाते हैं और लयबद्ध तरीके से नृत्य करते हैं। तो यह है कर्मा नृत्य। आप ध्यान रखेंगे कौन सा नृत्य है, कर्मा नृत्य। दूसरा ऑप्शन इसका सही है। इसके बाद अगला ही आपके स्क्रीन पर आ चुका है कि यहाँ पर है प्रसिद्ध चंद्रहासिनी देवी मंदिर छत्तीसगढ़ के किस जिले में है। वर्तमान में बात करेंगे तो चंद्रहासिनी देवी मंदिर सक्ती जिला में आता है। क्योंकि सक्ती जिले का ऑप्शन नहीं दिया हुआ है तो सक्ती जिला पहले जांजगीर चांपा जिला में शामिल था, तो चौथा ऑप्शन इसका सही है चंद्रहासिनी देवी का मंदिर जो कि महानदी के तट पर स्थित है। महानदी मांड और लात तीनों नदी के संगम पर बसा हुआ है चंद्रपुर, और चंद्रपुर में ही स्थित है चंद्रहासिनी देवी का मंदिर जो कि जांजगीर चांपा जिले के तहत आता है। यहाँ पर ये देख सकते हैं अभी अभी हुआ है चर्च के संबंध में ये प्रश्न आ चुका है। छत्तीसगढ़ के किस जिले में एशिया का दूसरा सबसे बड़ा church Our Lady of the Rosary, आप नाम को भी याद रख लें कौन से नाम से जाना जाता है चर्च को, और दूसरा सबसे बड़ा चर्च है ये तो आप पहले ही जानते होंगे, Our Lady of the Rosary, और ये है छत्तीसगढ़ के जशपुर जिला में। अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और ये प्रश्न है छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के तहत कोई भी व्यक्ति किसी भी मामले में निर्वाचन के क्षेत्र में खाली स्थान से अधिक वार्ड में पंचायत के पदाधिकारी के रूप में चुनाव के लिए पात्र नहीं होगा। अर्थात एक चुनाव एक रहेगा, एक से अधिक वार्ड में पं, पद, पंचायत के पदाधिकारी के रूप में चुनाव के लिए पात्र नहीं होगा, अर्थात एक से ज़्यादा नहीं रहना चाहिए। अर्थात पहला ऑप्शन इसका सही आंसर है। बारहवां प्रश्न है छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के तहत जहां ब्लॉक में अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति की कुल संख्या 50% से कम है, वहां ब्लॉक के अंतर्गत ग्राम पंचायतों के सरपंचों की खाली प्रतिशत सीटें अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षित रहती हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है 25%। तीसरा ऑप्शन इसका करेक्ट है। अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर शो हो चुका है। छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के तहत ग्राम पंचायत की पहली बैठक धारा 19 के तहत प्रकाशन की तिथि से खाली स्थान दिनों के भीतर आयोजित की जाएगी। तो ये कौन से ऑप्शन सही है, ध्यान रखेंगे एक माह के भीतर पहली बैठक बुलाया जाना आवश्यक है। जिस तिथि को प्रकाशित किया गया है पहली बैठक धारा उन्नीस के तहत जिस तिथि को प्रकाशित किया गया है उसके तीस दिवस के भीतर बैठकें पहली होगी। अगला पंचायती राज अधिनियम से ही पूछा गया प्रश्न है। छत्तीसगढ़ जनरल नॉलेज से अभी तक कम प्रश्न पूछे गए हैं। पंचायती राज अधिनियम, करंट अफेयर, इन टॉपिकों को ज़्यादा वेटेज दिया गया है इस एग्जाम में। और ये प्रश्न है, छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के तहत जनपद पंचायत के अधीनस्थ क्षेत्र में खाली स्थान सरपंचों को एक वर्ष की अवधि के लिए चक्रानुक्रम से जैसे कि निर्धारित प्राधिकारी लाट निकालकर निर्धारित कर सकते हैं। तो एक बटे पाँच परसेंट सरपंचों को एक वर्ष की अवधि के लिए जनपद पंचायत के अधीनस्थ प्राधिकारी लाट निकालकर निर्धारित किया जाता है। तो तीसरा ऑप्शन इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न भी आपके स्क्रीन पर शो हो चुका है और ये प्रश्न है, दो हज़ार पंद्रह तक सौर ऊर्जा से चलने वाले पंपों के माध्यम से पेयजल उपलब्ध कराने के मामले में भारत में छत्तीसगढ़ राज्य का स्थान क्या है? तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है पहला। दो हज़ार पंद्रह तक सौर ऊर्जा से चलने वाले पंपों के माध्यम से पेयजल उपलब्ध कराने के मामले में भारत में छत्तीसगढ़ राज्य पहला स्थान रखता है। अगला प्रश्न भी आपके स्क्रीन पर आ चुका है और ये प्रश्न है, छत्तीसगढ़ सरकार ने दो हज़ार बीस में किस जिले में अपशिष्ट से ऊर्जा विद्युत उत्पादन संयंत्र स्थापित किया है? तो ये सही है, रायपुर जिला में अपशिष्ट पदार्थ से ऊर्जा उत्पादन करने के लिए विद्युत संयंत्र की स्थापना किया है। तो पहला ऑप्शन इसका सही आंसर है। हो सकता है आप जब एग्जाम दिलाए हों तो आपके में ये आईडी नंबर होगा, तो रायपुर सही आंसर आप लगाएंगे और आगामी जो भी एग्जाम होते हैं उसमें आप इस तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं तो आपको रायपुर ही लगाना है। अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर शो हो चुका है और ये प्रश्न है, एक लामा लौह अयस्क परिसर या संकुल किस जिले में है? एक लामा, चेलीकामा, ये क्षेत्र जो कि बक्साइट का क्षेत्र है, ये कहाँ पर है? तो ये कवर्धा में है। सॉरी, लौह अयस्क का ये क्षेत्र है, हमने गलत बता दिया थोड़ा सा। तो कबीरधाम अर्थात कवर्धा जिला में ये लौह अयस्क का क्षेत्र पाया जाता है। एक लामा, चेलीकामा, ऐसा ऐसा नाम है जो कि कबीरधाम के अंतर्गत आता है।
अगला प्रश्न भी आपके स्क्रीन पर आ चुका है, जो कि बेसिक नॉलेज से जुड़ा हुआ प्रश्न है। निम्नलिखित में से किसने छत्तीसगढ़ राज्य के पहले राज्यपाल के रूप में कार्य किया है? तो इसका सही आंसर क्या है? तीसरा ऑप्शन दिनेश नंदन सहाय। सही आंसर है दिनेश नंदन सहाय, जो कि छत्तीसगढ़ के पहले राज्यपाल हुए। वर्तमान में कौन राज्यपाल है, इसको आप कमेंट करके बताएंगे। आप छत्तीसगढ़ जीके की तैयारी करते हैं तो आप राज्यपाल को तो जरूर ही जानते होंगे। आप कमेंट करके जरूर बताएं कि वर्तमान में छत्तीसगढ़ के राज्यपाल कौन हैं। अगला प्रश्न भी आपके स्क्रीन पर आ चुका है और ये प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने अठारह सौ सत्तावन में छत्तीसगढ़ में स्वतंत्रता के पहले युद्ध का नेतृत्व किया था? अर्थात छत्तीसगढ़ में जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, जिसे हम सोना खान विद्रोह के नाम से जानते हैं, इसका नेतृत्व शहीद वीर नारायण सिंह द्वारा किया गया था। पहला ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। कौन सा ऑप्शन? पहला ऑप्शन। ऐसे प्रश्नों को तो आपको गलत ही नहीं करना है। शहीद वीर नारायण सिंह को रायपुर के जय स्तंभ चौक में 10 दिसंबर अठारह सौ सत्तावन को फांसी दे दी गई थी। तो ऐसे ही प्रश्न पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न भी आपके स्क्रीन पर आ चुका है। ये है, निम्नलिखित में से कौन 2021 तक छत्तीसगढ़ के खनिज संसाधन विभाग के निदेशक है? अर्थात वर्तमान में भी ये छत्तीसगढ़ खनिज विभाग के निदेशक है। तो ये सही आंसर है जयप्रकाश मौर्य। ध्यान रखेंगे कौन है? जयप्रकाश मौर्य। करंट अफेयर के कई सारे बुक आते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा प्रसिद्धि की बात करेंगे तो अर्जुना करंट अफेयर बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो रहे हैं। इस तरह से और कई पब्लिकेशन द्वारा करंट अफेयर के प्रश्न निकाले गए हैं, जिसमें इस तरह से टॉपिकों को अच्छे से समझाया जाता है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा करंट अफेयर के टॉपिक वीडियो देखा करें और कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं प्रीवियस ईयर के, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते ही हैं। अगला प्रश्न भी आपके स्क्रीन पर आ चुका है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी छत्तीसगढ़ के अभिषेक अग्रवाल की साहित्य कृति नहीं है? ये तो थोड़ा सा उटपुटांग सा प्रश्न हो गया कि अभिषेक अग्रवाल की साहित्य कृति इनमें से कौन नहीं है, तो फैमिली वर्जन इनमें से नहीं है ऐसा, लेकिन ये बहुत ही अंदर से पूछा प्रश्न है। सिलेक्शन होने के लिए आपको पूरे 100% मार्क लाना हो ऐसा जरूरी नहीं रहता। आप 70 से 80% मार्क लाते हैं तो भी आप सेलेक्ट हो जाते हैं, क्योंकि 20% क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो किसी को नहीं पता होता है। 70% सभी लोग बनाते हैं, 10% जो ज़्यादा पढ़ लिख ले पढ़ते हैं, ज़्यादा अच्छे से प्रिपरेशन करते हैं, वो 80% तक बनाते हैं, तो उनका सिलेक्शन हो जाता है 70 से 80% के बीच। लेकिन 20% क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिससे कोई नहीं बनाता है। आप जब भी कोई भी कंपटीशन एग्जाम देखेंगे तो यही पाएंगे कि 70 से 80% में सेलेक्ट हुए रहते हैं, कटअप उतना ही जाया रहता है।
अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और ये प्रश्न है, छत्तीसगढ़ के निम्नलिखित में से किस जिले में सबसे सबसे अधिक आदिवासी आबादी है? तो इसका करेक्ट आंसर है दंतेवाड़ा जिला में सबसे अधिक आदिवासी आबादी है। ऐसे आप बात करेंगे तो इसमें दो ऑप्शन आप ऐसे ही बाहर कर सकते हैं, दुर्ग और बिलासपुर को, क्योंकि वो मध्य प्राकृत जो महानदी बेसिन है ये एरिया आता है दंडकारण्य के प्रदेश में सबसे ज़्यादा आदिवासी निवास करते हैं, तो दंतेवाड़ा इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अगला ये प्रश्न है, नंदनवन जंगल सफारी छत्तीसगढ़ के निम्नलिखित में से किस जिले में है? अब आप पर अब आप डाउट होंगे कि जो जंगल सफारी है वो तो कहाँ है, वो है रायपुर में, लेकिन नंदनवन जंगल सफारी कहाँ है इसको जब पूछा गया तो छत्तीसगढ़ विधानसभा सचिवालय द्वारा जब ये Exam लिया गया तो उसी के द्वारा ही ये आंसर जारी किया गया है और ये आंसर लिया गया है कोरिया जिला। जबकि नया रायपुर जंगल सफारी हम जानते हैं, लेकिन नंदनवन जंगल सफारी पूछा गया इसलिए इसका आंसर कोरिया लिया गया है। ये जिला से पूछ लिया गया प्रश्न। और निम्नलिखित में से कौन सा छत्तीसगढ़ का अट्ठाईसवां जिला है? अभी छत्तीसगढ़ के कितने जिले हो चुके हैं? अभी छत्तीसगढ़ के पांच जिले और बन चुके हैं तो अट्ठाईसवां पूछा गया है। तैंतीस जिले अभी हो चुके हैं तो अट्ठाईसवां बना हुआ है गौरेला पेंड्रा मरवाही। और जो पांच जिले नए बने हैं उनका नाम आप जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, तुरंत कमेंट करें। और मैं तो बताऊंगा ही जो पांच नए जिले बनाए गए हैं उसमें जो पांच नए जिले बनाए गए हैं उनमें कौन कौन सा है, तो मोहला मानपुर चौकी, मनेंद्रगढ़, सारंगढ़, भिलाईगढ़, इसके अलावा शक्ति और एक और बनाया गया है। पांच जिले नहीं चार जिले बनाए गए हैं जिसमें मनेंद्रगढ़ और चिरमिरी का कोरिया एरिया बनाया गया है, मोहला मानपुर चौकी राजनांदगांव का एरिया बनाया गया है और सारंगढ़ भिलाईगढ़, इसके अलावा शक्ति, ये चार नए जिले बनाए गए हैं जिससे जिलों की संख्या बत्तीस हो चुकी है। सॉरी मिस्टेक हो गया था। पच्चीसवां प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर शो हो चुका है और यह प्रश्न है, छत्तीसगढ़ राज्य में दो हज़ार अठारह के विधानसभा चुनाव में बहुजन समाज पार्टी अर्थात बीएसपी द्वारा जीती जीती गई सीटों की कुल संख्या कितनी है? तो दो सीट है और भाजपा को कितना मिला था? पंद्रह मिला था, आप जानते ही होंगे। तो इस तरह से जो चुनाव से जुड़े प्रश्न हैं ऐसे भी प्रश्न पूछे जाते हैं। हालांकि ये दो हज़ार अठारह का है, इसे नहीं पूछना चाहिए था, लेकिन ये बेसिक नॉलेज के तौर पर पूछ लिया गया है और करंट अफेयर से बहुत ही कम टॉपिक से इसमें प्रश्न पूछे गए हैं, बेसिक नॉलेज से ही ज़्यादा प्रश्न पूछा गया है। Exam का लेवल कैसा था आपने दिलाया तो, और इसका कटअप कितना जा सकता है इसको आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं कि और आपने कितना करेक्ट सही किए हैं, उसको भी आप कमेंट कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करेंगे। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करेंगे। जय हिंद, मिलेंगे अगले वीडियो पर। इसके हम जो और पूछे गए हैं अलग अलग शिफ्ट में, कई शिफ्टों में ये हुआ है, दिसंबर में चार पाँच दिन में एग्जाम हुआ है, तो सभी दिन के छत्तीसगढ़ जीके के प्रश्नों का अध्ययन हम करेंगे। और एक प्लेलिस्ट आपको एंड स्क्रीन में दिख रहा होगा, जहां पर आप सारे वीडियो का एनालिसिस एक साथ कर सकते हैं।